सबसे पहले आलू को आपको बीच में से इस तरीके के इस तरीके से काट कर लेना है। बहुत आसान सा एक ब्लॉक होगा, बट आपके हाथ पे ना लग जाए, एकदम ध्यान से करें। आप चाहे तो इसके ऊपर पेन से मार्क भी कर सकते हैं, बट इसके ऊपर पेन से मार्किंग ठीक से नहीं होती है, आप स्केच पेन से भी कर सकते हैं, बट ये बहुत आसान से आप नहीं करेंगे तो भी चलेगा। आपके आ, फिंगर्स को ध्यान दीजिए, एकदम उंगली पे ना लग जाए। तो ये देखिए हमारी ब्लॉक हो गई है, बहुत सिंपल है। तो सबसे पहले मैं यहाँ एक कार्डबोर्ड यूज़ कर रही हूँ, इसके ऊपर ही मैं ड्रेस को रख के पेंट करूँगी, बट मेरी ड्रेस की अभी कटिंग हो गई है, स्टिचिंग नहीं हुई है। तो नेक पे जो है ना, तो यहाँ मैं थोड़ी सी स्पेस रख के फिर करूँगी। इस साइड पे आप देख सकते हैं, क्योंकि स्टिचिंग के टाइम काम आएगी। तो पहले आप मार्क कर लीजिए पेंसिल से, एकदम लाइट करके मार्क करें। इसके ऊपर ही हमें ब्लॉक को प्रेस करना है, बहुत लाइट करके करें। मैं सिर्फ दिखाने के लिए कैमरा में थोड़ी डार्क करके करती हूँ। और गैप हमेशा ये जो है ना एकदम इक्वल होना चाहिए। थोड़ी सी इधर उधर मुझसे भी हो जाती है, मैं एग्जैक्ट माप लेके नहीं करती हूँ। तो यहाँ फेविक्रिल की मैं फैब्रिक कलर यूज़ कर रही हूँ और सेरुलियन ब्लू कलर, बट आप एक्रेलिक कलर का भी यूज़ कर सकते हैं और कोई भी ब्रांड की कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये थोड़ी सी ड्राई हो गई है, मैं थोड़ी मीडियम मिक्स करके इसको थोड़ी पतला बना के यूज़ करूँगी। तो ये ब्लॉक के ऊपर आप देखिए इस तरीके से आपको कलर लेना है। मेरे पास कोई स्पंज नहीं है, नहीं तो उसके ऊपर लेके अगर मैं करती तो ज़्यादा अच्छा होता। तो ये जो मार्क है ना, मैं सबसे पहले लेफ़्ट साइड से स्टार्ट कर रही हूँ। तो ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को हमें ये लाइन के ऊपर ही रखना है। मेरी ड्रेस की स्टिचिंग नहीं हुई है इसलिए मैं थोड़ी सी गैप दे के कर रही हूँ, बट अब रेडी ड्रेस के ऊपर करते हैं ना तो कोई स्पेस छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब एकदम इसके नीचे ही आपको इस तरीके से करना है। बस ब्लॉक को प्रेस कीजिए, कुछ सेकंड के लिए होल्ड कीजिए, उसके बाद इस तरीके से उठा लीजिए। ये देखिए मेरे साथ ब्लॉक के ऊपर हमेशा ऐसे होता है, हाथ से मेरी ये स्लिप तो एक बार होगा ही होगा। आप एकदम ध्यान से करें और बाद में इसके ऊपर वाइट कलर दे दूँगी तो थोड़ी सी मैनेज हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको लाइन के ऊपर ही आपको करना है, जो मार्क हमने की थी ना उसके ऊपर। बहुत बहुत ज़्यादा आसान है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। कोई भी कुर्ती के प्लेन ड्रेस के ऊपर तो बहुत अच्छा लगेगा, कुर्ती के ऊपर, टॉप के ऊपर बहुत अच्छा लगेगा। आप लॉन्ग जैकेट के ऊपर भी ट्राई कर सकते हैं। और कलर भी मनपसंद के कलर यूज़ करें। वाइट के कलर के ऊपर तो ऑलमोस्ट सारे कलर ही अच्छे लगते हैं। आप ब्लैक के ऊपर भी वाइट से कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगेगा। पिंक से भी कर सकते हैं।
तो ये देखिए ऊपर की पार्ट मैंने कर लिया है, अब इसकी जो बॉटम है ना उसको भी कर लूँगी। ये एक्चुअली एक पेप्लम टॉप है और ये ड्रेस पहनने के बाद मैं कैसी लग रही हूँ मैं ज़रूर दिखाऊंगी। ऊपर की हमें हो गई, इसको अच्छे से ड्राई होने दूंगी और 24 आवर्स के बाद बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लूँगी। इसके ऊपर प्रेस बिल्कुल नहीं करना है। तो ये देखिए ये नीचे की जो होगा ना, तो इसका भी मैंने मार्क कर लिया है ऑलरेडी पेंसिल से। अब सेम तरीके से इसके ऊपर भी होगा, अब देखिए। और इसको हमेशा हाथ से ही वॉश करें, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट या इजी के साथ, और बैक साइड पे ही इसको हमेशा प्रेस करें। আর বাঙালি হলে কিন্তু অবশ্যই বাংলায় কমেন্ট করো, কি জানতে চাও বলতে পারো, সব প্রশ্নের উত্তর বাংলায় পেয়ে যাবে। ये देखिए नीचे की साइड पे भी मैंने ऑलरेडी कर लिया है, अभी ये स्टिचिंग की बाकी है। ये देखिए मैंने स्टिचिंग भी कर लिया है। Thank you so much for watching this video. Have a very very good day. Take care. Bye. See you soon.